हेलो बच्चो मेरे चैनल पर आपका स्वावत है आज आप पढ़ेंगे व्यांजन किसे कहते हैं अगर आप अमारे चैनल पर पहरी बार आए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लिजेगा किसी भी टॉपिक पर वीडियो चाहिए तो कमेंट में जरूर बताईएगा जिन वर्णों को बोलने के लिए स्वर की सहायता लेनी पड़ती है उन्ही व्यांजन कहते हैं जिन वर्णों को बोलने के लिए स्वर की सहायता लेनी पड़ती है उन्हें व्यांजन कहते हैं दूसरे शब्दों में व्यांजन उन्हें वर्णों को कहा जाता है जिसके उच्यारण में स्वर वर्णों की सहायता ली जाती है हिंदी वर्णों माला में व्यांजनों की संख्या 41 होती है जैसे का खा गा गा रा चा जा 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 ईया ता था रा दा रा ता ता, था, द, धा, ना, पा, फा, बा, भा, मा, या, रा, ला, वा, सा, शा, सा, हा, त्र, त्री, ग्या, री. धा, द, या, भा, बा, या, द, नाउ्कल, पा, श, रा, पू द. झाल, पू, द.